Hi friends, welcome to my channel. मैं हूं सना और आज मैं आपके साथ भरवा करेले की रेसिपी शेयर कर रही हूं। आप इस तरीके से अगर भरवा करेले बनाएंगे तो गारंटी है आपके करेले कभी भी कड़वे नहीं बनेंगे, बहुत ही टेस्टी करेले बनके तैयार होंगे। तो आप इस मेथड से एक बार ये भरवा करेले की रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। भरवा करेला बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा किलो करेले लिए हैं। इनको अच्छे से वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद हम इसको इस तरीके से छील लेंगे। ऊपर से जो इसकी स्किन है वो निकाल लेंगे। ये देखिए, यहाँ से आप इस तरीके से चाकू की हेल्प से ये इसकी मोटी मोटी स्किन निकाल लीजिए। इस तरीके से निकालना है आपको। सारे करेलों को इसी तरीके से आपको तैयार करना है छील करके। तो इस तरीके से आपको करेले को छील लेना है और छीलने के बाद आपको करेले के ऊपर ये डंठल तोड़ लेंगे थोड़ा सा और करेले के ऊपर इस तरीके से कट लगा लेंगे, जिससे हम इसके सीड्स को निकाल सकें, यानी कि इसके अंदर जो बीज हैं उसको निकाल सकें। तो यहाँ पे देखिए मैंने कट लगा लिया है और इसके जो बीज हैं अंदर इसको निकालेंगे तो आप एक स्पून की हेल्प से आप इसे निकालें। हाथों से निकालेंगे तो आपके हाथों में अगर हार्ड अगर इसके बीज होते हैं तो हाथों में आपकी चोट भी लग सकती है, तो इसलिए आप एक स्पून की हेल्प से इसे निकाल लें। तो यहाँ पे देखिए मैंने स्पून ले ली है और इस तरीके से इसको निकाल लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से करेले से हमने बीज अलग कर लिए हैं और ये जो बीज हैं ये थोड़े से पके हुए हैं, यानी कि मोटे मोटे बीज हैं, तो हम इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे। सारे बीज हम हटा देंगे और इसी तरीके से सारे करेले तैयार कर लेंगे। सारे करेलों को मैंने छील करके बीच में से इसके सीड्स निकाल दिए हैं और ये करेले हमारे रेडी हो गए हैं। और ये जो सीड्स हैं इसको हम हटा देंगे। हमने जो स्किन निकाली है इसकी, करेले के छिलके जो हैं उसके ऊपर हम थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल करेंगे, नमक छिड़क देंगे इस तरीके से। आधा एक चम्मच के बराबर हम इसमें नमक डाल देंगे और ये जो हमारे करेले हैं इनके ऊपर भी हम इस तरीके से नमक छिड़क देंगे और इसके अंदर भी थोड़े से नमक लगा देंगे। इससे क्या होगा कि हमारे जो करेले हैं तो करेले के अंदर जो कड़वाहट होती है वो उसके कड़वे पानी की वजह से होती है। तो नमक लगाने से इसके अंदर से पानी निकलना शुरू हो जाएगा और वो जो कड़वा पानी है वो हम निकाल के बाहर कर देंगे। तो पहले हम इस तरीके से नमक लगा करके इसको आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। बाद हम छिलकों को भी नमक अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे, ऐसे हाथों से रब कर देंगे इसको और इसको भी हम आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। तो इन दोनों चीज़ों को आधे घंटे के लिए छोड़ देते हैं। आधे घंटे के बाद हम इसमें से जो छिलके हैं इसमें से पानी को स्क्वीज़ करेंगे, बाहर निकालेंगे और हम करेलों को बॉईल करेंगे। तो बॉईल करने के लिए मैंने कढ़ाई में पानी ले लिया है और सारे करेले हम नमक के साथ ही इसमें डाल देंगे। तो जो इसके अंदर जो पानी है, कड़वाहट है, वो सब निकल जाएगी इसके अंदर से। तो इसको हम दो से तीन मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे। इससे हमारे करेले सॉफ्ट भी हो जाएंगे और इनके अंदर जो कड़वाहट है वो भी चली जाएगी। तो इसको बॉईल कर लेते हैं।
तो हमारे करेले बॉईल हो रहे हैं, तब तक हम हमारे ये जो छिलके हैं इनको अच्छी तरीके से हाथों से इस तरीके से रब करेंगे और इनको स्क्वीज़ करेंगे। तो इसमें से ये पानी देखिए कितना पानी निकल रहा है, ये नमक की वजह से सारा पानी छोड़ दिया इसने। और इसको स्क्वीज़ करके हम एक बर्तन में रख लेंगे और इसको अच्छी तरीके से छिलकों को वॉश करके हम यूज़ करेंगे। अच्छे से वॉश करके फिर से स्क्वीज़ कर लेंगे। तो ये देखिए कितना पानी इसके अंदर से निकला है। इस पानी को हम फेंक देंगे और ये हमारे करेले रेडी हो गए हैं। इसको दो तीन बार वॉश करके फिर से स्क्वीज़ कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए करेले हमारे बॉयल हो चुके हैं, इनको भी हम पानी से बाहर निकालेंगे। करेलों को पानी से बाहर निकाल के अच्छी तरीके से वॉश करके सारा पानी ड्रेन आउट कर देंगे। अच्छी तरीके से उसको छलनी में रख देंगे जिससे उसका सारा पानी निकल जाएगा। अब चलते हैं इसके लिए मसाला तैयार करेंगे। मसाला तैयार करने के लिए मैंने कढ़ाई में ऑयल डाला है, दो से तीन बड़े चम्मच। थोड़ा सा हमने एक्स्ट्रा ऑयल डाला है क्योंकि हम करेलों को फ्राई करेंगे। तो इसके अंदर हमारे जो करेले हैं हमने बॉईल किए थे, इसको अच्छे से पानी में से निकाल करके धो लिया था और धोने के बाद स्क्वीज़ कर लिया था, जिससे इसका सारा पानी निकल गया है। अब इसको हम फ्राई कर लेंगे। दो से तीन मिनट हम इसको फ्राई करेंगे, चारों तरफ से उलट पलट करके अच्छी तरीके से इसको फ्राई कर लेंगे। तो ये दूसरा स्टेप है, इसकी वजह से भी करेले के अंदर कड़वाहट नहीं रहती है। करेलों को अगर आप फ्राई कर लेते हैं इस तरीके से तो इसकी कड़वाहट काफ़ी हद तक कम हो जाती है। करेले हमारे फ्राई हो चुके हैं, इनको मैंने तीन से चार मिनट दोनों साइड से अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब इसको भी निकाल लेते हैं। अब बचे हुए ऑयल में हम बनाएंगे मसाला। तो इसमें मैंने एक चम्मच भर के डाल दी है सौंफ और आधा छोटी चम्मच जीरा डाला है। सौंफ का फ्लेवर करेले के अंदर बहुत अच्छा आता है, तो एक चम्मच भर के हमने सौंफ डाली है। और इसमें हम डाल देंगे दो चुटकी के करीब हींग से डाइजेशन भी अच्छा होता है और इसका फ्लेवर भी अच्छा आता है करेले के अंदर। तो अब सारी चीज़ों को अच्छे से चटकने देंगे और उसके बाद हम इसमें दो मीडियम साइज़ के प्याज बारीक चॉप करके ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे, उनको चॉपर में चला के बारीक चॉप कर लिया है, वो मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। प्याज को हम चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। हमें इसे बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा ब्राउन कलर आ जाए बस इतना ही हम इसे फ्राई करेंगे। तो प्याज हमारी हो गई है फ्राई। अब इसमें हम ये करेले के छिलके ऐड करेंगे। छिलकों को मैंने अच्छी तरीके से वॉश कर लिया था क्योंकि इसमें नमक भी था और इसके अंदर कड़वा पानी भी था, तो इसे अच्छे से वॉश करके फिर से स्क्वीज़ कर लिया मैंने, फिर से निचोड़ लिया है मैंने अच्छे से और फिर मिक्स कर देंगे इसे। और अब इसे ढककर पकने देंगे दो से तीन मिनट के लिए। तो मैंने इसे ढक के दो से तीन मिनट के लिए पका लिया है। छिलके जो है काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसमें जाएगा थोड़ा सा मसाला। मसालों में हम एक छोटी चम्मच भर के लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। वन फोर टी स्पून हम इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे।
आधा छोटी चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर और एक छोटी चम्मच भर के हम इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे। तो मसालों में सिर्फ यही मसाले जाएंगे। नमक हम थोड़ा सा कम ऐड करेंगे टेस्ट के हिसाब से। तो एक छोटी चम्मच मैंने यहाँ पे ये डाल दिया धनिया पाउडर। नमक हम इसमें बाद में डालेंगे क्योंकि इसमें काफ़ी सारा नमक हमने वैसे भी यूज़ किया है। मसालों को मैंने एक मिनट के लिए पका लिया है। अब इसमें एक टमाटर बारीक चॉप करके वो ऐड कर देंगे। इसको एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक और चीज़ जिसकी वजह से हमारे करेले जो है बिल्कुल भी कड़वे नहीं बनेंगे, कड़वे नहीं बनेंगे। और जो चीज़ है वो आपके घर में ही अवेलेबल होती है। इसे डालने से इसका टेस्ट भी बढ़ता है और करेले हमारे कड़वे भी नहीं बनेंगे। एक आलू लिया है मैंने, अच्छे से छील के इसको मैंने कद्दूकश कर लिया है। कद्दूकश करके इसको मैंने पानी में रखा था, फिर इसको मैंने छलनी में रख दिया। छलनी में से मैंने निकाल के इसको डायरेक्ट ऐड कर लिया है। अब इसको हमें पकाना है। तो जो आलू हमने इसमें ऐड किए हैं इसकी वजह से हमारे करेले बिल्कुल भी कड़वे नहीं बनेंगे। आधा छोटी चम्मच मैं इसमें नमक डाल रही हूँ क्योंकि नमक मैंने इसमें काफ़ी पहले भी यूज़ किया है कड़वाहट हटाने के लिए। तो धोने के बाद भी इसमें थोड़ा बहुत नमक रह जाता है, तो नमक पहले आप थोड़ा कम ही डालें इसमें। अब हम इसे ढककर दो से तीन मिनट और पका लेंगे। दो तीन मिनट पकाने के बाद देखिए हमारी ये स्टफिंग रेडी हो गई है। अब इसको हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। आलू भी हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, पूरा स्टफिंग हमारी अच्छे से पक करके तैयार हो गई है। तो ये हमारी स्टफिंग है। इसमें एक छोटी चम्मच में भर के अमचूर पाउडर डाल रही हूँ। अच्छे से मिक्स कर देंगे। इससे एक अच्छी सी खटास तो आती है हमारी सब्ज़ी में और इस खटास की वजह से भी हमारे करेले जो है कड़वे नहीं लगते हैं। तो बस इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे करेलों के अंदर भर लेंगे। इस तरह से स्पून की हेल्प से आप भर लें। अच्छे से स्टफिंग भर लें इसमें, जितनी आ सकती है उतनी अच्छे से दबा करके भर लें। तो मैं यहाँ पे देखिए इस तरीके से चम्मच की हेल्प से भर रही हूँ। तो ये देखिए इसमें स्टफिंग भर चुकी है। इसी तरीके से हम बाकी के करेले बना करके तैयार करेंगे। करेलों को भरने के बाद मैं उसी कढ़ाई के अंदर ये करेले इस तरीके से लगा रही हूँ। अब इसको ढक करके हम लो मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट एक साइड से पकाएंगे और दो से तीन मिनट हम इसको एक साइड से पकाएंगे, क्योंकि हमारे करेलों में भी काफ़ी ऑयल है और हमारी जो इस कढ़ाई है उसके अंदर भी अभी थोड़ा बहुत ऑयल बचा हुआ है। तो मैं इसमें ऑयल नहीं डाल रही हूँ। आप चाहें तो थोड़ा सा ऑयल गर्म करके उसके अंदर इसे पका लें। तो उलट पलट करके हम इसे तीन से चार मिनट एक साइड से पकाएंगे, तीन से चार मिनट एक साइड से पका लेंगे। तो यहाँ पर देखिए करेले हमारे रेडी हो चुके हैं। मैंने इसे तीन चार मिनट के लिए एक साइड से, तीन चार मिनट के लिए एक साइड से पका लिया है लो मीडियम फ्लेम पे। बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं करेले, अच्छे से पक चुके हैं। अब इसे हम डिश आउट कर लेते हैं। तो इस तरीके से आप भरवा करेले की रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, आपके करेले बिल्कुल भी कड़वे नहीं बनेंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, वीडियो को लाइक और शेयर करें। And thanks for watching this video.